लगातार हम आपको दिखा रहे हैं कि पहले चरण के इस 102 सीटों पर किस तरीके से परसेंटेज बढ़ता जा रहा है और जैसे जैसे मत प्रतिशत बढ़ता है वैसे वैसे तरह तरह के ओपिनियन बाहर निकल कर आते हैं। कभी कहा जाता है कि जितना परसेंट होगा उतना विपक्ष को फायदा, तो कभी ये थ्योरी पिछले कुछ चुनाव में बदल गई है कि जितना ज्यादा वोटिंग परसेंटेज टर्नआउट होगा उतना सत्ता पक्ष की तरफ लहर होगी। आज का ये पहला चरण जिसमें 102 सीटों पर चुनाव है और ये 102 सीटें चिन्हित, अगर इसकी डिटेल में हम लगातार सुबह से इस मेगा कवरेज में बातचीत कर रहे हैं तो ये समझ आता है कि इन 102 सीटों में किस तरीके का जो रुझान होंगे, किस तरीके का वोटिंग परसेंटेज इंडिकेशन होगा, पता चलेगा कि आगे का चुनाव प्रचार और आगे के जो चरण होने वाले हैं वो किस दिशा में जाने वाले हैं। तो लगातार तरह तरह की बयानबाजी आ रही है, लगातार जितने भी प्रत्याशी जो मैदान में उतर गए या दूसरे बड़े नेता चुनाव मतदान करने की अपील लगातार हो रही है। आपने अमित शाह का बयान सुना, आज उन्होंने अपना नामांकन दाखिल किया, शिवराज सिंह चौहान ने अपना नामांकन दाखिल किया, वहीं लगातार जो प्रवक्ता हैं उनके भी बयानबाजी सामने निकल कर आ रही है। और आपने देखा कितने स्विफ्टली पहले चरण से दूसरे चरण की ओर पॉलिटिकल पार्टीज चढ़ चुकी हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि भारतीय जनता पार्टी ने अपना गियर बदल लिया है और अब जो अगली चरण की जो तैयारी है, आपने देखा अमरोहा में किस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विपक्ष को एक बार फिर घेरा, चाहे फिर वो भ्रष्टाचार हो, परिवारवाद हो, चाहे फिर वो पलायन हो। तो लगातार bharat 24 पर मेगा कवरेज जारी है और पहले चरण के लिए वोटिंग जारी है, उत्साह नजर आ रहा है। 21 राज्यों की 102 सीटों पर मतदान जारी है। सीधे लिए चलते हैं आपको हॉट सीट रामपुर पर, जहां पर हमारे संवाददाता अक्षय राय मौजूद हैं। देखिए, रामपुर को लेकर अगर इतिहास में जाएं और अब तक आए तो तरह तरह की कहानी किस्से हैं। अक्षय राय, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे साथ। अक्षय, किस तरीके की स्थिति रामपुर पे है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के जो इंटरनल सूत्र हमें बताते हैं वो भी कहते हैं कि रामपुर को लेकर कल देर रात भी चर्चा हुई और ये माना गया कि अगर इन 8 सीटों में सबसे ज्यादा कुछ दिक्कत है या कुछ संशय है तो वो रामपुर पे है। अक्षय।
देखिए, सबसे बड़ी अदिति, आपने देखा होगा कि रामपुर की सीट शुरू से ही हॉट सीट रही है, चाहे वो नूरबाने बानो के समय का रहा हो जब वो सांसद कांग्रेस से चुनी गई थी, या फिर आजम खान का दौर जब लगातार यहाँ से सपा गढ़ अपना मजबूत करती गई। लेकिन हाल फिलहाल के वर्षों में आपने देखा होगा, पिछले दो चुनावों को देखा जाए, लोकसभा चुनाव को देखा जाए तो यहाँ पर बीजेपी ने अपने झंडे गाड़े हैं, अपने आप को मजबूत किया है। घनश्याम लोधी एक बार फिर से बीजेपी के उम्मीदवार बनाए गए हैं और वो फाइट में नजर आ रहे हैं। इसके अलावा नदवी, जो कि पहले ये कहा जा रहा था कि बाहर के उम्मीदवार हैं, उनको समर्थन नहीं मिल रहा था, अब जिस तरह से उनको समर्थन मिलता जा रहा है, ये कहा जा रहा है कि आजम खां के साथ उन्होंने जो उनके सहयोगी थे उनके साथ चर्चा की, उनको बताया कि मैं आपके बगल का ही रहने वाला हूँ, स्वार टांडा का रहने वाला हूँ, और फिर उसके बाद अब वोटिंग परसेंटेज बढ़ाने की कवायद शुरू की गई है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अभी तक वोटिंग परसेंटेज उत्तर प्रदेश की 8 सीटों में सबसे कम रामपुर का देखा जा रहा है और यही वजह रही है कि यहाँ पर तमाम विपक्षी दल हैं वो आरोप लगा रहे हैं कि पुलिस लोगों को मतदान स्थल तक नहीं पहुंचने दे रही है। अदिति, आपने ज़रूर देखा होगा कि जिस तरह से बीजेपी ने रामपुर को अपने कब्जे में लिया, उसे कहीं ना कहीं सपा में भी बेचैनी देखने को मिली। आजम खां के खिलाफ तमाम जो केसेस हुए, आज वो जेल में हैं। इसके बाद रामपुर का समीकरण निश्चित रूप से तेजी से बदला है। अब मतदाताओं पर है कि वो क्या इस बार फैसला लेते हैं, लेकिन निश्चित रूप से कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश की हॉट सीटों में रामपुर शामिल है और बीजेपी भी चाहती है कि मजबूती से चुनाव लड़ा जाए। उन्होंने मजबूती से चुनाव लड़ा भी, यहाँ पर तमाम बड़े नेता जनसंपर्क के लिए भी आए। अब देखना दिलचस्प होगा कि वोटर टर्नआउट जो इतना कम हुआ है उसको प्रशासनिक अमले किस तरह से आगे बढ़ा पाता है। हालांकि मैं जिस बूथ पर हूँ यहाँ पर कहा जा रहा है कि लगभग 90% तक मतदान हो सकता है, क्योंकि ये डिग्री कॉलेज है और पुराना रामपुर का जो शहर, जो कहा जाता है कि नवाबों का शहर है, उस पर 90% की ऐसी है। लेकिन और जगहों पर देखा जाए तो अभी तक सिर्फ 42% मत।
बिल्कुल अक्षय।